दिस्मिल्लारामारेराहिम लास्टाइम हम नहीं बात की Follicle Stimulating Hormon की हम देख रहे थे Follicle Stimulating Hormon जो के रिलीज होता है तीर गुपफ पे चुठी है और उसको हमने कप्लीट कर भी है था next hormone आज हम देखेंगे Luteinizing Hormon तो हमारा topic है आज करें Luteinizing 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 होता है तो कुछ चीजें मैं कल बता जुगा था मैं एक दफ़र repeat कर दूँ हलका सा मैंने आपको कहा था कि जब estrogen की मिकदार बढ़ती है तो उसकी वज़ा से Follicle Stimulating Hormon की मिकदार का होता है क्या बढ़ता है हमने देखा estrogen की quantity बढ़ती है तो क्या होता है FSH और हमने कहा कि as a whole हमने कहा कि as a whole इन दोनों चीज़ों की बज़ा से एक और hormone release हो रहे है इससे हमने नाम दिया क्या जी हमने कहा कि यह क्या है Utilizing Hormon तो पहले तो हमने देखे कि Utilizing Hormon किस तरह से release हो रहे है और कहां से release होता है definitely यह भी anterior loop से release होता है यह भी कहां से release होता है Released from anterior loop Released from anterior loop अच्छ अब हम देखेंगे Utilizing Hormon का का कुछ चीज़े मैं अगें बता चकर आपको मैंने कहा था कि यह जब एक्ट बनता है एक तो वो एक कपरिंग में बनता है जिसे हम future में जाके क्या कहते है जी यह उसकी कपरिंग होती है एक्ट की कपरिंग होती है यह green color से और red color से जो एक्ट है और कि इन दो चीज़ों को मिलाता है इसे मैंने कहा था इस एक और यह जो covering थी इससे मैंने कहा था corpus luteum ठीक है और दो मों को मिलाके मैंने कहा था follicle ठीक है तो मैंने कहा कि follicle release होता है follicle stimulating hormone की वज़ा से कहां से ovaries ovary release करती है follicle ठीक हो कहते है अब यह act है और यह उसकी casing है उसकी cover है अब luteinizing hormone luteinizing hormone जो है तो luteinizing hormone का पहला function यह क्या करता है maturation of follicle maturation of of follicle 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 mature करवाता है यह follicle अब उसके पार बड़ा important ना ही करते है यह उनकी luteinization भी करवाता है क्या करवाता है luteinization process of luteinization यह क्या करवाता है process of utilization what is luteinization process what is luteinization process तो यह जी follicle का ripe करना ripening of follicle ripening of follicle करना luteinization luteinization होगी तो क्या होगा अब होगा इस तरह से जी होगा इस तरह से यह की टैक बार ने करा है अब जब करें casing मेंसे एक बार ने करा है definitely अब हम इस स्टेज में हम इस की casing को corpus luteum कहाते है यह जो स्टेज है यह corpus luteum है यह कहा है corpus luteum और यह कहा है यह तो यह का process है इससे हम ovulation भी कहाते है यह process कहा है ovulation यह एक का अजाद हो ना ovulation है ठीक है तो यह भी कौन करवा रहा है luteizing और उन करवा रहा है एक को अजाद करवा रहा है पहले क्या किया जाता है फॉलिकल को येलो किया जाता है और उसके बाद एक को बाहर निकाल ले जाता है corpus luteum से अच्छा तो आप कह सकते हैं इसी का function है क्या जी corpus luteum की formation utilizing corpus luteum को बनाई ये क्या कर रहा है formation of corpus luteum formation of corpus corpus luteum अच्छा बढ़ी यहां important बाद है अब हमने कहा था हमने कहा था कि follicle is a source of estrogen follicle is a source of estrogen तो आपने याद रहने है कि यहां पर भी follicle जो है वो estrogen बना रहा होते है और follicle में से estrogen और किसने बनवाया था follicle stimulating hormone है यह भी क्या कर रहा है estrogen बना रहा है follicle से और follicle stimulating hormone भी क्या कर रहा था estrogen बना रहा था follicle तो हम यहां पर एक और point लिए क्या रहा है secretion secretion of estrogen with follicle stimulating follicle stimulating hormone और इस अगर प्रोजेस्ट्रों को अच्छा अब प्रोजेस्ट्रों को अच्छा प्रोजेस्ट्रों को यह 280 देज तक प्रोजेस्ट्रों रिलीज करते है और प्रग्रेंशी मेंटें करते है प्री बात समय जागे तो फिर आप कह सकते हैं कि यह प्रोजेस्ट्रों की secretion को भी प्रोड्यूस का रहे है कहां से कॉर्पस लिवट की है उसे प्री बात समय जाओगे स्टार्ट प्रोड्यूस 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 क्या ही? प्रोजेस्ट्रों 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 कर्पस लूटी उंसे ये प्रोजस्ट्राउन की पितदावर को भी कंड्रोल दा है एप इंपॉर्टेंट वाद है लूटियाइजिंग हॉर्मून को हम देखें अब अगर आप मेल में बात कर रहे हैं अगर आप मेल के अंदर इसकी बात कर लें इंप इन्डेस्टियाग सेल स्टिमुलेंटिंग और इन्डेस्टिशियल सेल स्टिमुलेंटिंग और C-S-H, Interstitial Cell Stimulating Hormone अजी करता क्या है? मेल के अदर ही क्या करता है? भाई यह मेल के अंदर जाता है मेल के अंदर जाकर टेस्टिस के ऊपर इंटरस्टिशियल सेल की ऊपर अक्ट करता है और वहां से टेस्टोस्टिरोन की मिकदार को प्रोड्यूस करता है अधी बात समाने आगी हैं यह क्या करता है? Act on Interstitial cells of testis to produce secretion of secretion of what? secretion of testosterone secretion secretion of testosterone testosterone clear हो गए क्या release करवाता है? testosterone की secretion को testosterone की secretion का नाम आपको बता है यह क्या कार रहा हो रहा है? एक तो spermatogenesis को control कार रहा होता है और दूसरा male sex character के नदर कार रहा होता है तो यह हमारे पास थे utilizing hormone तो यहां कर हमने देखा utilizing hormone को next video में हम देखते है next haul खुदा आफुदा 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 आफुदा